आंखें खोल दी हैं SHG ने। शून्य से व्यापार आज पहुंचा है 1 करोड़ तक। इस आंकड़े के पीछे छिपी है उड़ीसा के Sundargarh जिले के बालीशंकरा ग्राम पंचायत की सफलता की कहानी। महिला सशक्तिकरण का ये एक ऐसा अनोखा अध्याय है जो सभी के लिए प्रेरणादायी है। ये सफलता की कहानी लिखी है इस गांव के स्वयं सहायक गुटों की 1500 महिला सदस्यों ने। संगठित तरीके से काम करते हुए ये बहनें सही मायने में बनी है गृह लक्ष्मी। इनकी निष्ठा और सफलता की कहानी बहुत लंबी है। इनके काम का दायरा बढ़ता ही जा रहा है। न केवल गैर सरकारी स्तर और निजी उद्योग, बल्कि अब सरकारी स्तर पर भी कई काम अपने हाथ में लिए हैं इन महिलाओं ने। जमाने के साथ साथ कदम मिलाकर चल रही हैं ये। हमाम दस्ते की बजाय अब सत्तू को मशीन से मिलाया जाता है। 21 सदस्यों का ये दल हर महीने 1 टन सत्तू बनाता है। 138 आंगनवाड़ी केंद्रों में इसे भेजकर इस दल का हर सदस्य हर महीने कमा रहा है 20,000 रुपए से भी ज्यादा। स्कूलों में दिए जा रहे मध्याह्न भोजन में भी शामिल हैं महिलाएं। बालीशंकरा ब्लॉक के 3 विद्यालयों में MDM का प्रबंधन कर रही है 10 महिलाओं की एक टीम। इस साल एक स्कूल को आवश्यक राशन की आपूर्ति करने की जिम्मेदारी एक महिला गुट को दी गई है। ब्लॉक की 5 स्कूल की विद्यार्थियों के यूनिफॉर्म सिलाई करने का जिम्मा भी यहाँ की 15 महिलाओं को दिया गया है। यहाँ SHG के हाथों में है गैस एजेंसी।
ମୁଣ୍ଡରେ କପଡ଼ା ଦେଇକି ବାହାରକୁ ବାହାରୁ ନଥିଲେ, ସେଇ ମହିଳା ଆଜି ମାନେ ବାହାରିକି ପଦାରେ ବାହାରି ବ୍ୟାଙ୍କ ଯାଇ ଟଙ୍କା ପଇସା ଗଣୁଛି, ମାନେ ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ସେ ହାତରେ ଧରି ପାରୁଛି।
ଆମେ ମା ମାନେ ନିଜେ ସାହସ କରି, ନିଜେ ଆମର ତାକତ କରି, ଆମେ ନିଜେ କମେଇ, ନିଜେ ଦୁଇ ପଇସା ରୋଜଗାର କରି ଆମେ ପରିବାରକୁ ମଧ୍ୟ ଆଗକୁ ନେଇପାରୁଛୁ। ଏଥିରେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏକମତ ଆଉ ବହୁତ ଖୁସି ଅଛୁ ମା ମାନେ।
मुर्गी पालन ने भी यहाँ की महिलाओं को आत्मनिर्भर बना दिया है। केवल इतने में ही सीमित नहीं है ये लोग। इन्होंने गांव की वास्तविक स्थिति का आकलन करते हुए एक उपयोगी ग्रामीण गरीबी मिटाने की योजना तैयार कर ग्राम सभा में पेश की है, जो बाद में ग्राम पंचायत विकास योजना में शामिल होकर बालीशंकरा के विकास का नक्शा तैयार करने में सहायक सिद्ध हुई है।
କାହାର ରାସନ କାର୍ଡ଼ ନାହିଁ, କାହାର ବିଜୁ ପକ୍କା ଘର ଯୋଜନା ନାହିଁ, କାହାର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଆବାସ ଯୋଜନା ନାହିଁ, କାହାର ବିଧବା ଭତ୍ତା ନାହିଁ, ଏସବୁ ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରସୁଁ। ଆଉ ଯାହାର ଅତି ଜରୁରୀ ସେ ମେମ୍ବରକୁ ଆମେ ପହିଲା ପ୍ରାୟୋରିଟି ଦେଇଥାଉ।
नाच गाने में भी पंचायत की महिलाओं ने नाम कमाया है। अपनी संस्कृति से प्रेम करने वाले 22 सदस्यों के 14 दल ओराव नृत्य प्रस्तुत कर कमाई कर रहे हैं। 25 सदस्यों वाले 6 कीर्तन मंडल भी महिला सशक्तिकरण का संदेश दे रहे हैं। सरपंच और जिला परिषद की सदस्य दोनों के नेतृत्व में एक विकासशील समाज के गठन में सहायक होने के साथ साथ नए सपने और संभावना लिए आगे बढ़ रही हैं पंचायत की महिलाएं। सबसे बड़ी बात यह है कि महिलाएं न सिर्फ काम कर रही हैं बल्कि फैसले भी खुद ले रही हैं। उच्चाकांक्षा और असामान्य कार्य कुशलता ने सारे उड़ीसा में उन्हें एक अलग पहचान दी है। दरअसल बालीशंकरा पंचायत आज महिला सशक्तिकरण के साथ साथ गरीबी हटाने के क्षेत्र में दूसरों के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बन गई है।